हेलो हाय एवरीवन, मैं Abhishek Rao, reasoning educator, wifistudy platform पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं और मैं आपके साथ कनेक्ट हो चुका हूं एक बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग सेशन के साथ। मतलब आज के क्वेश्चंस कुछ खास रहेंगे, मतलब आज के लिए आप लोगों को यहाँ पर स्पेशल क्लास है, तो आज के जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस रहेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं मोस्टली। आखिर आने वाले एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है, इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस किए जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से ये कहना चाहूंगा कि बता दीजिए कि राव सर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। तो सभी लोग तो शेयर कर दीजिए फटाफट से। मेरे साथ यहाँ पर कनेक्ट हो चुके हैं बहुत लोग, कविता, संगीता शर्मा, आकाश, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सभी लोग यहाँ पर जल्दी से शेयर कर दो, ठीक है। तो मेरे साथ यहाँ पर काफी लोग कनेक्ट होते जा रहे हैं, तो उनको भाई स्पेशल thank you भाई, और अपने दोस्तों को भी बता दीजिए कि क्लास काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों के लिए संडे स्पेशल क्या है आज खास। मैं आज आप लोगों को वही क्वेश्चंस कराऊंगा जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट होते हैं और आप लोग वही क्वेश्चंस को छोड़ के आते हो। आखिर क्या प्रॉब्लम हो जाती है नंबर सीरीज में, क्या प्रॉब्लम हो जाती है एनालॉजी में, क्या प्रॉब्लम हो जाती है, ये सब कुछ आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। तो सबसे पहले आप सभी को गुड आफ्टरनून, उम्मीद भी करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो बता दीजिए कैसे हैं, फिर स्टार्ट किया जाए बहुत ही बेहतरीन टॉपिक, ठीक है। तो बताइए यहाँ पर पीके, मयंक, अभि, कश्यप, अजीत, बहुत बढ़िया, नेहा सिंह, विक्की, बहुत बढ़िया, संगीता शर्मा, जल्दी से शेयर कर दो यहाँ पर 100 प्लस, यहाँ पर सबसे पहले जल्दी से शेयर करो और 1000 प्लस तक यहाँ पर जाना और सभी लोग बेहतरीन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पर कोटेशन बता दूं, आज का थॉट क्या है कि तू रख यकीन बस अपने इरादों पर, तू रख यकीन बस अपने इरादों पर, तेरी हार तेरे हौसलों से बड़ी नहीं होगी। तो आप लोग अपने एक कॉन्फिडेंस बिल्ड करो कि इस बार सिलेक्शन लेना है, ठीक है। आपके जो नेगेटिव थॉट्स हैं अपने आप दूर हो जाएंगे अगर आपने अगर ठान लिया, आपने एक अंदर एक जुनून है, तो ये सब जो नेगेटिव आप लोग सोचते हो ना कि कैसे सिलेक्शन होगा, किस तरीके से होगा, सर हमने तो अभी पढ़ा नहीं, हमने तो अभी पढ़ाई शुरुआत नहीं की, तो ये सब कुछ दूर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना है और बहुत ही बेहतरीन क्लास होगी। तो सबसे पहले मैं यही कहना चाहूंगा कि तू रख यकीन बस अपने इरादों पर, तेरी हार तेरे हौसलों से बड़ी नहीं होगी। तो चलते हैं हम क्वेश्चंस पर, ठीक है। बहुत बढ़िया, आशीष कुमार जाट, लता सिसोदिया, बहुत बढ़िया, भवानी। संडे स्पेशल क्लास है, तो पहला क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखते हैं कितने लोग सॉल्व कर पाते हैं।
जी सर, संगीता शर्मा बोल रहे हैं कि जी सर डेफिनेटली लेना है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कुशवाहा, ठीक है, और फूल मीना यहाँ पर, नेहा सिंह, नटखट, देखो क्या नाम है नटखट, मनोज कुमार, बहुत बढ़िया, आकाश गुजर, और यहाँ पर किशन प्रसाद, प्रकाश चौधरी, बहुत बढ़िया हमारे साथ कनेक्ट हो चुके हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके साथ, अब देखो ज्यादा टाइम हम वेस्ट करेंगे नहीं, तो पहला क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, क्या आंसर होगा बताइए, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो यहां पर कुछ लोग बोल रहे हैं सर डी, ठीक है, यहां पर आंसर कह रहे हैं कि सर डी होगा, क्योंकि उन्हें एबीसीडी में ऑप्शन नहीं मिला, उन्होंने बोल दिया सर डी होगा, ठीक है, फटाक से उन्होंने आंसर दे दिया कि सर डी होगा। क्या सभी का आंसर डी होगा? राणा, प्रकाश चौधरी, आज आप लोगों को ऐसे ऐसे फैक्ट बताऊंगा जो आप लोग हमेशा गलती करके आते हो। सभी लोग एक बार शेयर कर दो, आज की क्लास को स्पेशल बना दीजिए। आप लोग मुझे पहली बार यहाँ पर, कुछ लोग यहाँ पर होंगे जो मेरी पहली क्लास ज्वाइन कर रहे होंगे, तो मैं आप लोगों से कहना यह चाहूंगा कि मेरी रेगुलर क्लास है वो wifistudy 2.0 पर चलती है और संडे स्पेशल हम आप लोगों को wifistudy पर आते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन 38, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखते हैं टॉप 3 के अंदर कौन कौन है। यहाँ पर 38 किसने आंसर दिया, सबसे पहले मैं यहाँ पर ये देख लेता हूं। तो सैनी यादव, सहानी यादव ने आंसर दिया है, और देखते हैं 38 किसने दिया है, ठीक है, लता सिसोदिया नॉट और कविता ने 38 आंसर दिया। जितने लोग 38 आंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। क्यों 156 में ऐसा क्या किया जाए कि 74 मिले, आपको यही तो समझना है। तो 15 में आप क्या करोगे, तो आप लोगों को यहां पर समझना है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। कितने लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर दे सकते हैं, तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा बताओ, कोई लॉजिक बताएगा? अच्छा, यहां पर आंसर दिया कि सर फाइव इंटू सिक्स कर दिया हमने, वन इंटू टू कर दिया और प्लस टू इंटू थ्री कर दिया। कैसे हुआ ये आपको पता है। आप लोग यहां पर देखो 156 में अगर 1 को एक हम यहां पर नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, 2 आएगा, और इसके बाद 5 में अगर हम यहां पर देखें तो इसके नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, 6 आएगा, और 6 के बाद यहां पर आपने क्या किया, 7 कर दिया, तो यहां पर 2 हो गया, यहां पर 30 हो गया, और यहां पर कितना हो जाएगा, 42 हो जाएगा, और यहां पर 4 4 2 और 2 4 और 4 3 7 74। इसी प्रकार अगर हम यहां पर देखें तो 5 1 2 में दोस्त क्या करते हैं, यहां पर देखो 5 में यहां पर नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, 6, 1 में बढ़ते क्रम में जाएंगे नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, 2, और 2 में यहां पर बढ़ते क्रम में जाएंगे तो 3 आ जाएगा। तो यहां पर कितना हो जाएगा 30, यहां पर हो जाएगा 2 और यहां पर कितना आ जाएगा 6, आपस में ऐड करोगे 38, आंसर खत्म।
ऑप्शन सी राइट आंसर आ गया, 38 बिल्कुल राइट आंसर आ गया। इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलते मैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। 38 मेरा रॉन्ग आंसर, ज्योति श्रीवास्तव ऐसा थोड़ी है भाई, 38 तो आंसर आ ही रहा है, रॉन्ग कैसे हो जाएगा? ठीक है, तो सभी लोग एक बार जल्दी से फटाफट से यहाँ पर शेयर जरूर करो और इस क्वेश्चन का right answer option C right answer आ जाएगा। इतना क्लियर हुआ। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर सेकेंड, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है कि UPI is equal to 44 और एडीओ क्वेश्चन मार्क, बताइए क्या आंसर होगा। सागर प्रजापति, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का, बिल्कुल राइट आंसर देना है। ये जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। पीयूष सोनी भाई, इस क्वेश्चन देखते हैं टॉप थ्री के अंदर कौन आ सकता है। टॉप थ्री के अंदर देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर सही दे सकते हैं। चेक करता हूं मैं, बताइए अभी तक किसी का आंसर नहीं आ पाया भाई, और आप लोग शेयर भी नहीं कर रहे हो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा? ठीक है, तो यहां पर कुछ लोग कह रहे हैं कि सर सी आएगा और प्रमोद बोल रहे हैं सर डी आएगा। टॉप थ्री के अंदर देखते हैं कितने लोग सही आंसर दे रहे हैं। 95% लोग आंसर गलत करेंगे इस क्वेश्चन में। बताइए अरविंद पाल, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा? ए बी सी डी में बिल्कुल राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा बताओ। अभी तक किसी का आंसर नहीं आ पाया, अभी तक किसी ने आंसर नहीं दे पाए। और यहां पर नटखट मंत्री ने दिया है नाइन आएगा आंसर, नौ। अच्छा और बताओ, सागर प्रजापति पांच बोल रहे हैं और कविता ने आंसर दिया सर नाइन आएगा। और बताइए, ठीक है, कुछ लोग बोल रहे हैं सर क्लास की टाइमिंग चेंज हो गई। नहीं डियर, ये तो स्पेशल क्लास है, देख तो लिया करो। 95% मुझे दो नाम देखे, एक तो नटखट में मेंशन यहां पर करने वाला हूं और एक नाम यहां पर कविता, ठीक है, मेंशन करूंगा। दो के बिल्कुल राइट आंसर मुझे यहां पर दिख रहे हैं कि सर नाइन आएगा। और इस क्वेश्चन को अगर देखोगे ना तो भाई ये समझ लेना कि शानदार लॉजिक है, इतना समझ लो। देखो क्या हुआ इस क्वेश्चन में, देखो समझते हैं। यहां पर था यू और पी और आई, यहां पर 44 हुआ कैसे, है ना, यहां पर आप लोगों को समझना है 44 हुआ कैसे, आप लोगों को इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अच्छा ये बताओ कविता, जो आप लोग आंसर दे रहे हो इस क्वेश्चन में, ये बताओ कविता लॉजिक क्या लगाया आपने, कैसे आपका 44 आ गया, ये बताओ। ठीक है, या तो आप लोग यहां पर तुक्का मार रहे हो, कविता यहां पर आंसर बताओ नाइन आया कैसे, आप ये बताइए। ठीक है मिथिलेश, यहां पर मुझे तो इस क्वेश्चन में गड़बड़ी दिख रही है, थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक, तो आपने नाइन आंसर कैसे दे दिया?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ, कैसे 9 आंसर दे दिया आपने। ठीक है, रामानंद ज्योति श्रीवास्तव, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, कैसे 9 आंसर दिया आपने। ए बी सी डी में सिलेक्ट करना था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? किसी ने यहां पर आंसर दिया? ठीक है, तो यहां पर I can not understand sir. देखो यहां पर ये जो क्वेश्चन है, यहां पर आप लोग थोड़ा सा यहां पर आप लोगों को सही करना पड़ेगा। ठीक है, आप लोगों को यहां पर समझना होगा। देखो यहां पर आप लोग देखोगे तो 24 करो, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, 24 करो। ठीक है, इसलिए यहां पर आपने जो आंसर दिया वो बिल्कुल गलत आंसर दिया, रटना थोड़ी था। यहां पर देखो यू और पी और आई और यहां पर कितना 24 करोगे। ठीक है, 24 किया तो यहां पर क्या हुआ, अगर हम यहां पर देखें तो वोवेल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, इतना समझ में आ गया। तो यहां पर अगर हम देखें तो ए की नंबर वैल्यू कितनी होती है 1, यहां पर सीक्वेंस में लिखेंगे 3 और 4 और 5, इस तरीके से लिख दिया। तो यू में हमने यहां पर क्या रखेंगे 5, और पी की वैल्यू क्या रखेंगे हम, तो पी की नंबर वैल्यू रखेंगे, और आई यहां पर सीक्वेंस में कितने नंबर पर है 3, तो आपस में ऐड करोगे कितना हो जाएगा 19 और यहाँ पर 24। इसी प्रकार ए डी ओ, यहाँ पर देखिए ए की यहाँ पर वैल्यू रखेंगे 1 और डी यहाँ पर रखेंगे 4 और प्लस ओ यहाँ पर कितना रखेंगे 4, तो आपस में ऐड करोगे तो 9 इस तरीके से आंसर आएगा। तो यहाँ पर 24 करिए, ठीक है, यहाँ पर 24 कर लो आप लोग, 24 UPI is equal to 24, इतना समझ में आ गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, question number 3, question number 3। देखो आप लोग यहाँ पर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए। क्लास डेली नहीं चलेगी, ये संडे और यहाँ पर हो सकता है सैटरडे को भी आप लोगों को ये क्लास आप लोगों के साथ अवेलेबल रहे। ठीक है, अंकित भगत प्रमोद, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 3। सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर करेंगे, क्या आंसर होगा। काफी अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। सभी लोग शेयर करो भाई। ऐसे क्वेश्चन में देखो 90% लोग आंसर गलत करके आते हैं क्योंकि उन्हें यही समझ में नहीं आता है कि इसमें लॉजिक क्या लगाएं। देखो यहां पर लॉजिक क्या लगाएं उन्हें यही समझ में नहीं आता है कि 31 और 32 को आपस में ऐड करें कि गुणा करें कि भाग करें, यहां पर उनको प्रॉब्लम यही होती है। तो मैं आप लोगों को यहां पर समझाऊंगा कि ऐसे क्वेश्चंस में आपको करना क्या है। ठीक है, तो यहां पर देखते हैं इस क्वेश्चन को। ऐसे क्वेश्चन में आपको करना क्या है, सबसे पहली बात तो यह समझना होगा आप लोगों को। ठीक है, और यहां पर देखिएगा आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए। किसी ने सॉल्व किया?
किसी ने सॉल्व किया इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का 115 किसने दिया? अनिल कुमार ने दिया कि सर 115 आंसर आएगा ऑप्शन ए। दोस्तों थोड़ा सा सही से देखो और सभी लोग यहां पर क्या सभी का आंसर ऑप्शन ए आंसर आ रहा है? चेक करिए। यहां पर लिखा है इस क्वेश्चन में कि 31 एट the rate और 32 और इज इक्वल टू 72, और यहां पर आपको इन नंबरों में ऑपरेशन अप्लाई करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा? सभी लोग लाइक जरूर करें भाई और सभी लोग शेयर करिए जल्दी से। अंजलि, और देखो जितने भी मित्र मुझसे नए कनेक्ट हो रहे हैं वो टेलीग्राम पर भी मुझसे ऐड हो सकते हैं, reasoning by Abhishek sir. इतना समझ में आ रहा है? तो सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा? किसी ने आंसर दिया भाई? ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ, क्या आंसर होगा? सॉल्व करिए। नहीं समझ में आ रहा। देखो यहां पर देखें 31 और 32 दिया गया, 3 इंटू वन करते हैं और प्लस यहां पर 3 इंटू टू करते हैं, इतना समझ में आ गया। अब यहां पर कितना हो जाएगा? 3 हो जाएगा प्लस तीन दूनी छह, यहां पर कितना हो जाएगा? 9 हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। फिर हमने यहां पर 31 प्लस यहां पर 32 ऐड कर दिया, यहां पर प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? 3, और इसके बाद अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर कितना हो जाएगा? 63। आपस में ऐड कर दोगे कितना आ जाएगा? 72 आ जाएगा। सेम ऑपरेशन आप लोग इसमें भी यूज करो। तो यहां पर दिया गया था 41 और एट the rate यहां पर 23 और इज इक्वल टू 74। तो यहां पर 4 इंटू वन किया प्लस यहां पर 2 इंटू थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा? 4 हो जाएगा, प्लस यहां पर कितना हो जाएगा आप लोग यहां पर देखें तो 6, आपस में ऐड कर दोगे 10 हो जाएगा। इतना समझ में आ गया, ठीक है, 10 हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। इसके बाद आप लोगों को यहां पर देखना है 41 और यहां पर आप लोगों को प्लस 23 आपस में ऐड कर देना है। तो यहां पर हो गया 4 और इसके बाद यहां पर हो जाएगा 64, तो यहां पर आपस में ऐड करोगे तो 74 मिलेगा। इतना समझ में आ गया। अब 74 मिल गया तो सेम ऑपरेशन आप इसमें भी अप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा। क्यों नहीं आएगा? देखो 5 इंटू फाइव किया प्लस यहां पर 2 इंटू फाइव किया तो कितना हो जाएगा 25 प्लस यहां पर कितना हो जाएगा 35, और 35 के बाद 55 प्लस 25 आपस में ऐड कर दोगे, 5 5 10, इसके बाद यहां पर हो जाएगा 1, तो यहां पर 80, तो आपस में यहां पर 8 और 3 कितना 11, तो इस क्वेश्चन का right answer option A right answer आ जाएगा। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? गौरी मल्होत्रा, सागर प्रजापति, ऋतिक सिंह, सभी का आंसर जो आएगा वो आएगा ऑप्शन ए 115। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? राइट, यस या नो? यस या नो? इस क्वेश्चन का right answer Shubham Joshi, very good, बहुत बढ़िया, मेरे साथ शुभम जोशी। अगर आप लोगों को लगता है कि मुझे आप लोगों के साथ यहां पर आप लोगों को डेली कनेक्ट होना है तो मुझसे आप wifistudy 2.0 पर कनेक्ट हो सकते हैं। और आप लोगों को टेलीग्राम भी आईडी मैंने आप लोगों को बता दी है, मतलब आप लोग सर्च कर सकते हो reasoning by Abhishek sir, reasoning by Abhishek sir. इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा?
दिए गए विकल्पों में से विषम को अलग करें। Select the odd from the given alternatives. Rigveda, Yajurveda, Atharvaveda और आयुर्वेदा, इसमें से आप लोगों को एक ऐसे ऑप्शन को देखना है जो कहीं ना कहीं तीनों से कहीं ना कहीं अलग हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा बताइएगा, सॉल्व करो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। काफी अच्छा क्वेश्चन दिया गया कि दिए गए विकल्पों में से विषम को अलग करें, बताइए क्या आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन ए यहां पर कितने लोग आंसर दे रहे हैं और ऑप्शन डी यहां पर कितने लोग आंसर दे रहे हैं। और ये इतना सिंपल क्वेश्चन है, इस सेशन का सबसे गरीब क्वेश्चन है। शिवानी, मोनू, राहुल, राकेश, सागर, वर्दी एक जुनून, बहुत बढ़िया। ठीक है, संगीता शर्मा। अब यहां पर देखो इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना था तो यहां पर ऑप्शन डी बिल्कुल अलग है। क्यों अलग है आप समझिए। ऑप्शन डी यहां पर आयुर्वेदा बिल्कुल अलग है, दिए गए विकल्पों में से विषम को अलग करें। ऋग्वेदा अलग है, यजुर्वेदा अलग है, अथर्ववेदा अलग है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। Ayurveda is a medicine branch. मतलब आप लोग यहां पर देखें तो इसकी ब्रांच ही अलग है ऋग्वेदा और यजुर्वेदा और अथर्ववेदा से, क्योंकि ये क्या है, ये मेडिसिन की ब्रांच है, ये चिकित्सा से संबंधित है, इसलिए यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। आयुर्वेदा यहां पर बोल रहे हैं बाबा रामदेव, अच्छा बाबा रामदेव से रिलेट कर दिया। हाँ, ये तीनों वेद है, ये क्या है, आयुर्वेद आपको पता है, ये मेडिसिन में आप लोगों की ब्रांच है आयुर्वेदा। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, मिसिंग नंबर का पता करो, बताओ क्या आंसर होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, मिसिंग नंबर का पता करिए, बताइए क्या आंसर होगा। Which number replace the question mark, question mark की जगह पर बताओ क्या नंबर आएगा, सॉल्व करो, बताइए, सॉल्व करिए फटाफट से। आपको यहां पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, सबसे सिंपल सबसे सस्ता, बताओ क्या आंसर होगा। ठीक है, इंदु, राकेश, जीनवाल। और देखो भाई इस क्वेश्चन को समझ लेना, ऐसे ही क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। Which number replace the question mark, बताओ क्या आंसर होगा। सूरज कुमार, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। राणा, किसी ने आंसर दिया, सिक्स आंसर दिया किसी ने, और यहां पर मोनू कुमार बोल रहे हैं सर फाइव होगा। जी के पीयूष सोनी बोल रहे हैं अच्छा कि सर आप वेब सीरीज के हीरो लगते हैं भाई, वाह, मतलब वेब सीरीज ज्यादा देख रहे हो आजकल आप लोग।
इस क्वेश्चन को देखना है, which number replace the question mark. यहां पर दिया गया नाइन, इधर दिया गया सिक्स, यहां पर दिया गया सिक्स। अब इस क्वेश्चन को देखें तो सेवन और यहां पर थ्री, यहां पर देखो थर्टीन, यहां पर क्वेश्चन मार्क, यहां पर सिक्स। तो यहां पर आपको ऐसे क्वेश्चंस में यह समझना है इन दो नंबरों का ऑपरेशन और इन दो नंबरों का ऑपरेशन। आप लोग यहां पर रिलेट करिए, फाइव पर मिल मिट्टी डालो। अब देखो इस क्वेश्चन को कंफर्म किया जाए, लॉक किया जाए। देखिए ये क्वेश्चन है दो हज़ार का, भाई सभी लोग यहां पर बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहां पर देखें आप करोगे सेवन इंटू थ्री, तब यहां पर कितना आ जाएगा ट्वेंटी वन, और ऊपर के नंबर को करोगे ऐड, तो नाइन प्लस सिक्स प्लस सिक्स आपस में ऐड करोगे कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन। दोनों का योग बराबर आ रहा है। यहां पर गुणा करेंगे, यहां पर प्लस करेंगे, तो प्लस करते हैं फिर यहां पर कितना हो जाएगा फोर इंटू सिक्स किया तो यहां पर कितना ट्वेंटी फोर, और यहां पर थर्टीन प्लस सिक्स किया नाइनटीन, नाइनटीन में हमें कितना ऐड करना होगा तो हमें यहां पर प्लस फाइव ऐड करना होगा, तब हमें ट्वेंटी फोर मिलेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा कि नहीं होगा ये बताओ। तो सभी का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। और आप लोग ये बताओ ऑप्शन ए कैसे आंसर दे रहे हो, सिक्स कैसे आ जाएगा। आप लोग खुद दिमाग लगाइए कि कहां आपने गलती कर दी, ये आपको समझना होगा। थोड़ा अच्छा क्वेश्चन दीजिए। अच्छा रजनी सिंह, चलिए अब इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। सीरीज आप लोगों को यहां पर दिया गया और दिया गया बी टू सी डी, ठीक है। इसके बाद आपको बताना दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। बताइए क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का, राइट आंसर दीजिए क्या आंसर होगा। नटखट बोलना, क्वेश्चन मस्त है आपके, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए भाई, क्वेश्चन तो अच्छे होंगे ही। राहुल कुमार बताइए, पूछिए क्या बात पूछना है। अभयकांत, उसमें तो गुणा और प्लस करना था, कुछ भी नहीं था उस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा, कितने लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे सकते हैं बताइए। तो यहां पर बी आंसर दे रहे हैं कि सर बी आएगा। देखो आपने यहां पर देखा ये बीसीडी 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 और कैपिटल है सभी, तो बीसीडी तो यहां पर भी होगा। अब हमें नंबर समझना होगा, एक बार नंबर दूसरी पोजीशन पर, तो अब यहां पर जब नंबर बढ़ेंगे तो तीसरी पोजीशन पर आएगा, वो भी बढ़ते क्रम में, टू के बाद थ्री आ गया। अब इसके बाद यहां पर क्या है, फोर्थ नंबर पे पहुंच गया तो फोर, इसके बाद फिफ्थ पर फिर यहां पर आ गया, तो ये सीक्वेंस चल रहा है। तो इस क्वेश्चन का right answer option B right answer आ जाएगा, बी सी थ्री डी। अब देखो ये क्वेश्चन क्यों डिस्कस कर दिया, आप लोग बोल रहे होंगे सर ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, फिर भी क्यों ये क्वेश्चन एक बार नहीं दो बार एग्जाम में पूछा गया, और ये मेरी जिम्मेदारी है कि आप लोगों को एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस कराना, ठीक है। मेरी जिम्मेदारी है कि आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस कराना। अब मैं आप लोगों को बता दूं, कुछ दोस्त, कुछ दोस्त क्या करते हैं, व्हाट्सएप और फेसबुक यूनिवर्सिटी के कुछ क्वेश्चंस होते हैं और वो नंबर सीरीज में मिक्स कर देते हैं और नंबर सीरीज फिर इसके बाद बोलते हैं कि सर इसका सॉल्यूशन तो आ ही नहीं रहा। मैं आपको बता दूं डियर, वो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे ही नहीं जाते हैं जो फेसबुक और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में भेजे जाते हैं। आप उतना पढ़िए, अगर आपको सिलेक्शन लेना तो एग्जाम ओरिएंटेड पढ़िए कि आने वाले एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आने वाले एग्जाम में हम परीक्षण यही कर सकते हैं कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस कर लें। इतना समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो कि अगर ब्रिक्स बी आर आई एस के लिखा हुआ है, इसको यहां पर लिखा है मिरर इमेज निकालिए, दर्पण प्रतिबिंब फाइंड करना है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा, सॉल्व करो। अब एकांत, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। लाजवाब सर, सागर प्रजापति बोलते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा, सॉल्व करिए। हाँ रजनीश बिल्कुल, आपको अभी देखो हमें यहां पर ये हार्ड और सिंपल से मतलब नहीं है। आप लोग क्या मतलब एक सोच बना ली आपने, आपने एक सोच बना ली कि हार्ड क्वेश्चंस ही करेंगे। हमें हार्ड और सिंपल से मतलब नहीं है, हमें ये मतलब है कि एग्जाम में क्या पूछा जाता है, हमें एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन क्या है वो क्वेश्चन डिस्कस करने हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कुछ लोग फर्स्ट बोल रहे हैं, तो हमेशा जब भी दर्पण प्रतिबिंब का बोले तो मिरर को वर्टिकल बनाना है और के यहां पर इस तरीके की बनेगी, एस यहां पर ये बनेगा, आई यहां पर सेम बनेगी, आर आपका ये बन जाएगा, बी आप लोगों का ये बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? अब यहां पर देखो के एस आई आर बी इस तरीके का बना, बिल्कुल इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ राइट आंसर आ जाएगा। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इस क्वेश्चन का right answer option four right answer आ जाना चाहिए। इतना समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया गया और सभी लोग सॉल्व करें। दोस्तों मैं इतना ज्यादा नहीं कहूंगा, बस इतना कहूंगा कि जब भी एग्जामिनर को पेपर सेट करने के लिए बोला जाता है एग्जाम में, तो वो सबसे पहले उसके दिमाग में जो क्वेश्चन चढ़ता है वो कोडिंग डिकोडिंग का ही चढ़ता है। और भाई इस क्वेश्चन को सॉल्व करना और कोई भी गलत आंसर मत देना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा, सॉल्व करिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या और क्या आंसर हो सकता है बताओ।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा? सतीश सभी का नाम ले लेंगे, सभी लोग शेयर करिए, 500 प्लस सभी लोग, सभी लोग शेयर करें, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। पल्लवी नामदेव, और जिस जिसको मुझसे कनेक्ट होना है तो वो टेलीग्राम पर मुझे सर्च कर सकता है, reasoning by Abhishek sir, ठीक है। और आप लोगों को कनेक्ट होना है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा बताओ, सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। यहां पर देखते हैं W I N, W I N जो दिया गया आप लोगों को वो क्या दिया गया, वो दिया गया डी आई एन दिया, D I N, D I D दिया गया। इतना समझ में आ गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों को बताना है और सॉल्व करना है। सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए। अच्छा सॉरी सर लेट हो गए। अंकिता पांडे क्यों लेट हो गए भाई, टाइम से आया करो, ठीक है। राजा सागर प्रजापति इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं आईडीई। काफी लोग आंसर गलत कर रहे हैं। अगर आप इस क्वेश्चन में लॉजिक देखें तो काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगर आप यहां पर देखें तो डब्ल्यू आई एन दिया गया, इसका जस्ट अपोजिट कितना होता है डी, और इसका अपोजिट कितना होता है आर होता है, और इसका अपोजिट कितना होता है एम होता है। इसकी नंबर वैल्यू 4, इसकी 18 और इसकी क्या है एम की नंबर वैल्यू कितनी होती है 13। इतना समझ में आ गया। एक बार अगर हम देखें तो ये सिंगल नंबर है तो यहाँ पर डी आएगा। 8 और 1 को आपस में ऐड करेंगे तो 9 हो जाएगा, यहाँ पर आई आ जाएगा। 1 को यहाँ पर आपस में 1 और 3 को आपस में ऐड करेंगे तो 4 हो जाएगा, तो इसका आंसर डी आई डी आ जाएगा। इतना समझ में आ गया। अब इसके बाद आपको यहाँ पर बताना है इस क्वेश्चन में कि सी एच ई का कोड क्या होगा। सी का अपोजिट होता है एक्स, इतना समझ में आ गया। सी का अपोजिट होता है एक्स, इतना क्लियर हुआ। एच का अपोजिट कितना होता है तो आपको ये देखना है, तो एच का अपोजिट होता है एस और ई का अपोजिट होता है वी। तो यहां पर 24, इधर कितना 19 और इधर कितना 22, आपस में ऐड करो कितना हो जाएगा 4 और 2 6, मतलब यहां पर आ जाएगा एफ, 9 और 1 10, यहां पर आ जाएगा जे, 2 और 2 कितना हो जाएगा 4, तो यहां पर कितना आ जाएगा डी। तो एफ जे डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ गया ऑप्शन ए। इतना समझ में आया कि नहीं आया? तो इस क्वेश्चन का right answer F J D इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ रहा है। इतना समझ में आ गया, इतना क्लियर हुआ। तो इस क्वेश्चन का right answer option A right answer आ जाना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहां पर आपको बताना है इस दिए गए फिगर में कितने पेयर बन रहे हैं, कितने पेयर बन रहे हैं इस क्वेश्चन में बताइए। सर्च में ऐसे कितने अक्षरों के जोड़े बनते हैं जिसमें प्रत्येक में उतने ही अक्षर बीच में है जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में। तो यहाँ पर लिखा है एस, फिर लिखा है ई, फिर यहाँ पर लिखा है ए, फिर यहाँ पर लिखा है आर, फिर यहाँ पर लिखा है सी, फिर यहाँ पर लिखा है एच, फिर लिखा है ई, फिर यहाँ पर लिखा है एस। इतना समझ में आ रहा है। तो आपको इस क्वेश्चन में करना क्या है और किस तरीके से करना है, इसमें मैं देने वाला हूं आप लोगों को बेहतरीन ट्रिक। कभी भी कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आप सॉल्व जरूर करोगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो।
सभी लोग लाइक जरूर करें और लाइक जरूर करें और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दें। सभी लोग शेयर भी नहीं कर रहे हो भाई, आप लोग इतने बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों को कराए जा रहे हैं फिर भी आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो। तो सर्च, ऐसे कितने अक्षरों के जोड़े बनते हैं जिसमें प्रत्येक में उतने ही अक्षर बीच में है जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। अंकित राणा मोर थ्री, अच्छा बोल रहे हैं कि यहां पर डी हो जाएगा फिर आपके अकॉर्डिंग। और बताओ, अच्छा मोर थ्री बन रहे हैं तो कौन कौन से पेयर बन रहे हैं ये भी बता दो। अगर आपको लग रहा है कि मोर थ्री बनेंगे तो इसमें आप, ये अच्छा क्वेश्चन है रजनीश, तो इस क्वेश्चन का अंशिका सर मैं आपसे पहली बार पढ़ रही हूं, ठीक है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। आप लोग देखो सीधी बात, आपके पास ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में सबसे बड़ी बात तो यह है कि आप सबसे पहले वो टीचर से पढ़ सकते हो जिससे आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन पर फोकस करते हैं कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो करेंगे कैसे। तो नन ऑफ these बोल रहे हैं और कुछ लोग ऑप्शन बी आंसर दे रहे हैं। तो सबसे पहले इसकी नंबर वैल्यू रखिए 19, ई की नंबर वैल्यू 5, ए की नंबर वैल्यू 1, आर की नंबर वैल्यू 18, सी की नंबर वैल्यू 3, एच की नंबर वैल्यू 8, ई की नंबर वैल्यू 5, एस की नंबर वैल्यू 19। इतना क्लियर हुआ। अब हमने यहां पर देखा 19 में यहां पर क्या करेंगे, बढ़ते क्रम में नंबर को काउंट करेंगे। 19 के बाद जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो 20 और 21। हम यहां पर नोटिस क्या कर रहे हैं कि 19 सबसे मैक्सिमम नंबर है, अगर हम आगे काउंट करेंगे तो कोई भी नंबर मैच नहीं करेगा। अब 5 के बाद यहां पर क्या आएगा, 6, तो यहां पर नहीं कर रहा है। 7 8 9 10 11, कहीं मैच किया नहीं किया, दोनों तरफ काउंट करना है। इसके बाद 1 के बाद 2 3, देखो ये एक मैच कर गया है 1 2 3, तो यहां पर एक ए और सी एक पेयर बन गया। इतना समझ में आ गया, समझिएगा आप लोग। और यहां पर देखिए 4 5, एक देखो ये मैच कर गया, क्या मैच कर गया, ए और ई मैच कर गया। इतना समझ में आ गया। अच्छा नेहा सिंह आप बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। इसके बाद यहां पर देखें तो 6 होगा, 2 3 नहीं किया, 18 के बाद 19 मैच करेगा नहीं, 19 नहीं मैच करेगा। 3 के बाद यहां पर देखिए 4 और एक 5, सी और ई एक पेयर बन रहा है, सी और ई एक पेयर बन रहा है। इतना समझ में आ गया, चलिए वेरी गुड, क्योंकि 4 और एक 5 यहां पर मैच कर गया, 6 4 5 6 मैच किया नहीं, 8 के बाद 9 10, 9 10 11 12 13 नहीं मैच किया, 5 के बाद 6 7 8 9 10 11 12 कहीं मैच किया नहीं। तो आप लोग इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर देंगे वो देंगे ऑप्शन सी, 3 पेयर के अलावा ना तो कोई कम है ना ही कोई ज्यादा बन रहा है। इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो बनेगा वो बनेगा बिल्कुल right answer C, right answer आ जाएगा। इतना समझ में आ गया, इतना क्लियर हुआ।
अर्पिता, ठीक है, बोल रहे हैं कि सर मैं फर्स्ट टाइम reasoning क्लास कर रही हूं। अच्छा, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? शिव प्रकाश, लता सिसोदिया, ऐसे क्वेश्चन हमेशा गलत होते हैं, अब तो नहीं होगा, अब तो क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो सभी लोग शेयर करो और 300 प्लस जल्दी से, बहुत ही नजदीक है, 50 स्टूडेंट आएंगे तो प्लस हो जाएंगे 300। और देखो आप लोगों को, ठीक है, समझना है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी लोगों को यहाँ पर, सभी लोग इस क्वेश्चन को तो सभी लोग कर ही लेंगे, सीरीज है, बहुत ही सिंपल सी सीरीज है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी लोग कर लेंगे, मुझे उम्मीद भी है, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी लोग कर भी लेंगे, ठीक है। और वैसे आप लोग सॉल्व कर लीजिए, बताइए क्या आंसर होगा। राकेश, बोर्ड से क्लास कैसे ले सकते हैं आप बताओ? इतना सब पृथ्वी ने, ठीक है, इतना सब नेचर ने, कोरोना चल रहा है और भाई लॉकडाउन चल रहा है, वो अरेंजमेंट नहीं हो पाता जो ऑफिस से क्लास चलती थी वो घर से चल पा रहे हैं। अब ये देखो आप लोगों को घर से बैठ के मैं आप लोगों के लिए स्पेशल क्लास दे रहा हूं, इतना सब आप लोगों को कर रहा हूं, फिर भी आप लोग बोल रहे हैं सर बोर्ड से, बोर्ड से देखो आना जाना तो सब बंद है ना। और सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, सभी लोग शेयर जरूर करिए भाई, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ क्या आंसर होगा। सिक्स बता रहे हैं कुछ लोग और कुछ लोग सेवन आंसर दे रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया किसी ने? ए, यहां पर वो सिक्स और यहां पर कुछ लोग सेवन आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो देखो इस क्वेश्चन में करना क्या है, कविता ने बिल्कुल सही लॉजिक दिया। देखो आपको समझना है, यहाँ पर दिया गया फोर, इधर दिया गया सेवन, यहाँ पर फिफ्टीन दिया गया, यहाँ पर आपको थर्टी वन दिया गया, यहाँ पर थर्टी फाइव दिया गया, नाइनटीन दिया गया, इलेवन दिया गया। ये नंबर सेम लिखे हुए हैं बिल्कुल। तो अगर आप इसका कनेक्शन इसके साथ करते हो, कैसे, बहुत अच्छा लॉजिक है। फोर के बाद अगर हम यहाँ पर प्लस सिक्स करते हैं तो कितना मिलेगा, टेन, और जो कि नेक्स्ट नंबर क्या दिया गया आपको, सेवन दिया गया, तो माइनस थ्री करोगे क्या मिलेगा, सेवन मिलेगा। सेवन का कनेक्शन किससे करते हो, ग्यारह से करते हो, तो सेवन प्लस इलेवन कितना हो जाएगा आप लोगों को पता है एटीन, माइनस थ्री करोगे कितना मिलेगा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का कनेक्शन फिर नाइनटीन से करो, माइनस थ्री करोगे तो आपको मिलेगा थर्टी फाइव। इस तरीके से इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना था, तो इस क्वेश्चन का right answer option A right answer आ जाएगा सिक्स। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। नाइन पी एम वाली क्लास नहीं होगी आज, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सभी का right answer six right answer आ जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो भाई सात कैसे आंसर आ रहा है, इतना क्लियर हो गया चंचल। अब देखो आप लोगों को यहां पर दिया गया ये कैलेंडर का क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। अट्ठाईस मई और यहां पर दिया गया दो हज़ार छह पर आप लोगों को दिन निकालना, क्या आंसर होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा।
ठीक है, what was the day of the week on 28 May 2006, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा। सभी लोग सॉल्व करें, काफी अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए क्या आंसर होगा। सिंपल सा फंडा है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा बताओ। अच्छा क्वेश्चन दिया गया और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। और देखो ये रेगुलर क्लास अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है तो वो wifistudy 2.0 पर, ठीक है, शाम को 9 बजे क्लास चलती है, शाम को 9 बजे क्लास चलती है, ठीक है। सभी लोग यहाँ पर ट्यूसडे, कुछ लोग मंडे आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग ट्यूसडे बता रहे हैं, कुछ लोग मंडे आंसर दे रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। सभी लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। काफी अच्छा क्वेश्चन है और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन पर आप लोगों को एक ऑप्शन ई और कनेक्ट कर लेना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए क्या आंसर होगा। यहाँ पर नन ऑफ these कर लो, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। कैलेंडर के क्वेश्चन में आप लोगों को यहाँ पर बताना है, एक नन ऑफ these यहाँ पर राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा बताओ। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। संडे आएगा, बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर संडे आएगा। क्या होगा, सबसे पहले 28, इसके बाद मई का कोड कितना होता है आपको पता होना चाहिए, 2 होता है, क्योंकि 144 025 ये कोड बताया था। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई का कोड कितना 2, प्लस सेंचुरी ईयर किसमें 2000 है तो इसमें कितना 6 रखेंगे, प्लस यहाँ पर ईयर क्या दी गई 6, प्लस लीप ईयर कितनी 1, डिवाइड करोगे किससे 7 से, आपस में ऐड करोगे 28 और 2 कितना हो जाएगा 30, 6 कितना हो जाएगा 36, 36 और 6 कितना हो जाएगा 42 और 43, 7 से डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा 1 शेषफल आ जाएगा। एक शेषफल आने पर आपको ये बताना है इस पे कौन सा दिन आएगा। सैटरडे का कोड कितना होता है 0, संडे का कोड कितना होता है 1, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा ई। इतना क्लियर हुआ। तो इस क्वेश्चन का right answer Sunday right answer आ जाना चाहिए, तो नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर देंगे। इतना समझ में आ गया। ठीक है, पृथ्वीराज घोष, मैंने यहां पर क्या बोला भाई, option E none of these इस क्वेश्चन का अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल सकता है तो मिल रहा है तो आप यहाँ पर ऑप्शन ई सिलेक्ट कर सकते हैं, नन ऑफ these. आपका तो आंसर आपको इससे मतलब है, आपको ऑप्शन से मतलब नहीं है। आप लोगों को यहाँ पर इतना समझना है कि इस पे आप दिन सही निकाल पा रहे हो कि नहीं। तो आप लोग गलत क्यों कर रहे हो? अगर मंडे और ट्यूसडे आंसर दे रहे हो, जब आपका आंसर नहीं कर रहा तो आप ये बोलते कि सर मेरा आंसर संडे आ रहा है, क्या बिल्कुल सही आंसर आ रहा है? तो बिल्कुल सही आंसर आ रहा है संडे। ठीक है, इतना समझ में आ गया।
मंथ का कोड कैसे बताया ये भी समझ लो। मंथ का कोड कैसे समझ बताया मैंने ये देख लो आप लोग। तो मंथ का कोड आप लोग इस तरीके से दे सकते हो, 144, 025, 036 और 146। ये मंथ का कोड है, याद करना पड़ेगा। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई। मई का कोड हमने 2 रखा था, इतना समझ में आ गया। ऐसे ही हमें सेंचुरी का कोड पता होना चाहिए, इतना क्लियर हुआ। अब आप लोगों को, ठीक है, अब आप लोगों को इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है, क्या आंसर होगा। सभी लोग इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा बताओ। Find out the alternative figure which contain figure as its part. आपको ये आकृति दी गई है, चार आप लोगों को ऑप्शन दिए गए हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। सभी लोग सॉल्व करें, बताओ क्या आंसर होगा। ऐसे क्वेश्चंस पे हमें फोकस करना होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। आपको ये जो आकृति दी गई है ना इस तरीके से, यहां पर ये वाली आकृति, ये आपको ये देखना है कि चार आकृति में कौन सी आकृति मैच कर रही है, ये आकृति कौन से ऑप्शन में छिपी हुई है। तो देखो यहाँ पर इस तरीके की आकृति ये दिख रही है, दिख रही है कि नहीं दिख रही है? ये यहाँ पर आया, ये इस तरह आया, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपने यहाँ पर क्या किया, इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व किया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी। ये हमें यहाँ पर एम्बेडेड फिगर का क्वेश्चन दिया गया था, ठीक है। रजनीश चौरसिया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। अब यहां पर बताओ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, कितने ट्रायंगल हैं और कितने स्क्वायर हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, बताइए क्या आंसर होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा, कितने स्क्वायर हैं, कितने ट्रायंगल हैं, बताओ। सभी लोग लाइक जरूर करें और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। काफी अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है, क्या आंसर होगा, सॉल्व करिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए। आपको जब भी देखो इसमें ट्रिक आप लोग यूज कर सकते हो इस फिगर में, और आप लोगों को इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी बताना है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
ठीक है, ऑप्शन सी मिस्टर राजू बोल रहे हैं कि सर डी आएगा, सी नहीं होगा। और बताओ, सबसे पहले आपको जब भी इस तरीके का डायग्राम मिलता है और मैंने यहां पर बोला कि भाई इसमें ट्रायंगल काउंट करके बताओ, तो आप लोग क्या करते हो इस तरीके के 1 2 3 4 5 6 7 8, जो भी मैक्सिमम नंबर होता है उसमें 2 का मल्टीप्लाई कर देते हैं और यहां पर कितना 16 हो जाता है। तो इसी प्रकार इसमें देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, यहां पर क्या किया 8 इंटू टू कर दिया, यहां पर कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा। इसके बाद यहां पर बाहर वाले नंबर को देख लो, तो बाहर वाले 1 2 3 4 5 6 7 8, यहां पर कितना करोगे 8 इंटू टू करोगे कितना हो जाएगा 16, यहां पर कितना हो जाएगा आपस में ऐड कर देंगे 32, तो यहां पर 32 तो ट्रायंगल आ गए। अब यहां पर यह देखना कि स्क्वायर कितने होंगे, तो जब भी आप लोगों को इस तरीके का डायग्राम मिले तो यहां पर स्क्वायर कितने होते हैं, 5 होते हैं। आप लोग यहाँ पर देखो इस फिगर में, आप लोग यहाँ पर देखो ये वाली आकृति दी गई, दी गई कि नहीं दी गई, आप लोग यहाँ पर ये लाइन दिया गया, ये लाइन, तो यहाँ से 5 निकला। इसके बाद बड़ा वाला आप लोग डायग्राम देखो, बड़ा वाला डायग्राम देखोगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक लाइन और यहाँ पर एक लाइन, तो कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। तो यहाँ पर आपस में ऐड कर दोगे कितना हो जाएगा 10। इतना क्लियर हुआ, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा सी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो आएगा वो आ जाएगा सी, 32 ट्रायंगल 10 स्क्वायर। इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो जो भी आंसर डी आंसर दे रहे थे वो स्क्वायर देख लीजिए, 10 स्क्वायर है इसमें। बताओ मिसिंग नंबर का क्वेश्चन दिया गया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ क्या आंसर होगा, सॉल्व करिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा। Which one replace the question mark. आपको यहां पर 4 ऑप्शन दिए गए हैं, एक ऐसे ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो दिए गए यहां पर क्वेश्चन मार्क की जगह पर आएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए। Please solve within 30 second quickly. Top 3 rankers, so please fast. और जो भी मित्र मुझसे, ठीक है, नया है, जो टेलीग्राम पर ऐड नहीं है, reasoning by Abhishek sir 1000 plus member already उसमें है, तो आप लोग उसमें क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो अपने आप को। और ऐड करके आप लोग कोई भी डाउट है आपका, ठीक है, स्टडी से रिलेटेड, आप लोग उसमें बहुत सारी बातें कर सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल गौरव सब कुछ कराएंगे, लेकिन यहाँ पर आप लोग सोचो एक क्लास में पूरी reasoning हो जाए तो ऐसे तो पॉसिबल नहीं है ना डियर। यहाँ पर 30 बता रहे हैं, और बताओ देखो इस क्वेश्चन को समझना है, आखिर लॉजिक क्या है इसमें। थर्टी सर बता दीजिए कितने बजे क्लास होती है reasoning की। देखो reasoning की क्लास जो होती है वो डेली होती है नौ बजे रात में, ठीक है। और आप लोग यहाँ पर देखो समझना है, आप मुझे अनअकैडमी ऐप पर, कितने लोग अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल किए और कितने लोग हैं, तो अनअकैडमी ऐप पर मुझे आप लोग सर्च कर सकते हो अनअकैडमी ऐप पर, इतना पता है। और आप लोगों के लिए मैं सुबह दस बजे क्लास लेके आता हूं और शाम को सात पीएम मतलब सेवन पीएम पर क्लास लेके आता हूं। दो क्लास रहती है अनअकैडमी ऐप पर, ठीक है। आप लोगों को इंस्टॉल करना है या लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद मुझे आप लोग सर्च कर सकते हो। मेरा पूरा नाम क्या है, A B H I S H E K R A O, Abhishek Rao. आप मुझे सर्च करोगे reasoning में, मैं आप लोगों को मिल जाऊंगा। और बैंक की कैटेगरी में आप लोग सर्च करोगे मुझे तो आप लोगों को अभिषेक राव के नाम से आप लोगों को, ठीक है, मैं मिलूंगा। आप मुझे, आप मेरी स्पेशल क्लास आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, तो फॉलो कर लीजिए आज तुरंत। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, सभी लोग आंसर दे रहे हैं। सोलह और थर्टीन को आपस में ऐड करते हैं, सिक्सटीन प्लस थर्टीन को आपस में ऐड करते हैं, इक्वल करते हैं फोर्टीन और प्लस यहाँ पर फिफ्टीन को, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा नाइन और यहाँ पर ट्वेंटी नाइन, चौदह चार और पांच कितना नौ और यहाँ पर कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, तो twenty nine is equal to twenty nine. ऐसे ही यहाँ पर देख लो, यहाँ पर कितना अट्ठाईस और बारह कितना हो जाएगा अट्ठाईस और बारह या और इक्वल यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर दस और तीस, आपस में ऐड करोगे कितना हो जाएगा चालीस और यहाँ पर चालीस, इतना समझ में आ गया। सेम अगर आप देखें तो ट्वेंटी नाइन प्लस सिक्सटीन कितना हो जाएगा नौ छह और पंद्रह, इसके बाद यहाँ पर वन तो फोर्टी फाइव, तो पंद्रह में हम यहाँ पर क्या ऐड करेंगे तो थर्टी ऐड करेंगे तब मिलेगा आपको फोर्टी फाइव, इतना समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर आ जाना चाहिए थर्टी, इतना राइट, ठीक है, इतना समझ में आ गया। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब आप लोगों को इस क्वेश्चन को बताना है, इस क्वेश्चन में राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा, इसका अपोजिट ये, इसका अपोजिट ये, इतना समझ में आ रहा है। अब आप लोगों को इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। आपको दिया गया डाइस, ठीक है, डाइस का क्वेश्चन दिया गया, बताइए चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। अनुज चौधरी, क्या समझ में नहीं आ रहा है, बताइए क्या आंसर होगा। Choose the box that is similar to the box form from the given sheet of paper X. ये एक पेपर दिया गया, कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है, पॉसिबल है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा।
ये क्लास चलेगी, ठीक है, दो बजे तक। आप लोगों को यहाँ पर ये क्लास जो चलेगी वो दो बजे तक चलेगी, ठीक है। दस मिनट और हैं आपके पास, अगर आप लोग सही से यहाँ पर कनेक्ट होते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर चाहते हैं कि क्लास कंटिन्यू हो तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें कि सर इस क्लास को रेगुलर रखा जाए, ठीक है, जितने भी लोग प्रेजेंट हैं। आदित्य स्वामी बोल रहे हैं नाम बोल दो, क्लास क्वेश्चन बाद में करा देना, कुछ भी मतलब बातें करवा लो आप लोगों से। ऑप्शन ए बोल रहे हैं। आपको यहां पर अपोजिट निकालना है। अपोजिट कैसे निकालते हैं? एक फेस को छोड़कर अल्टरनेट फेस एक दूसरे का अपोजिट होता है। इतना समझ में आ गया। आप लोगों को यहां पर समझना है, इस फेस का अपोजिट ये वाला, इस फेस का अपोजिट ये वाला, और इस फेस का अपोजिट ये जो बचे हुए हैं। इतना समझ में आ गया। अब ऑप्शन फर्स्ट को देखें, एक आपको अपोजिट ये दिया गया, एक फेस आपको ये दिया गया, एक फेस ये दिया गया, मान लिया कि एक फेस आपको ये दिया गया, तो फर्स्ट यहां पर सही। सेकंड को चेक करें, यहां पर एक फेस आपको ये दिया गया, एक फेस आपको ये दिया गया, ठीक है, और एक फेस ये दिया गया, दो अपोजिट सतह एक साथ दिख रही हैं, तो सेकंड यहां पर पॉसिबल नहीं है। थर्ड को चेक करें तो एक फेस आपको ये, एक फेस आपको ये, एक फेस आपको ये मान लिया, तो यहां पर थर्ड भी पॉसिबल है। फोर्थ को देखें तो दो अपोजिट फेस कभी भी एक साथ नहीं आ सकते हैं, तो फोर्थ हो गया गलत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया option A, one and three only. इतना समझ में आ गया, इतना क्लियर हुआ। आज सेवन पीएम वाली क्लास नहीं होगी डियर, ठीक है, इन्फॉर्म कर दिया जाएगा आपको ग्रुप में, तो सभी लोग ग्रुप में पूछिए, ठीक है। डियर ये बताओ इस फेस का अपोजिट ये हो गया, इस फेस का अपोजिट ये हो गया, और बाकी बचे दो फेस एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। आपको मैंने यहाँ पर अपोजिट भी बना दिया है। अब हमेशा ध्यान रखना कि दो विपरीत सतह कभी भी एक साथ नहीं आ सकते हैं, कभी भी एक साथ नहीं आ सकते हैं। तो आप लोगों को ये देखना है, एक आ, दो विपरीत सतह एक साथ ना देखें और ना ही हिडन हो दो विपरीत सतह, तो आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर इजीली दे सकते हो। तो इस क्वेश्चन का right answer option A right answer आ जाएगा वन एंड थ्री। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है। अब यहां पर देखो पेपर कटिंग का क्वेश्चन दिया गया, बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं, बताओ क्या आंसर होगा। पेपर कटिंग का क्वेश्चन दिया गया, कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा।
ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ क्या आंसर होगा। आपके पास सिर्फ 10 मिनट है, सही से पढ़ लो ईमानदारी से, ठीक है, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा। अंशिका बोल रहे हैं कि सर डेली क्लास को कंटिन्यू रखिए, सर इस क्लास को कंटिन्यू रखिए। अब आप लोगों को कमेंट करना है क्लास के बाद, जो मुझे आप क्लास के बाद देखना चाहिए, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन को समझना है आप लोग यहां पर देखें तो ये आप लोगों को क्या दिया गया डियर, ये दिया गया आपको एक पेपर। यहां पर देखो आप लोगों को यहां से हमने इसको पेपर को फोल्ड कर दिया और नीचे से भी हमने इसको फोल्ड कर दिया, बचा था इतना पेपर, फिर इसके बाद इस, ये कट कर दिया। अब जैसे हम खोलेंगे तो ये लाइन के पास गोला बना हुआ है, ये लाइन के पास गोला आ जाएगा, इस तरीके के कट आ जाएगा। ये लाइन के पास गोला बना हुआ है, यहाँ पर गोला आ जाएगा, इस तरीके से कट आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग पेपर को खोलो तो पेपर इस तरीके का खुलेगा, इस तरीके से। इतना समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 4। इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इतना समझ में आ गया। पेपर कटिंग का मतलब ये होता है कि मान लो कि ये पेपर ये है और हमने इस तरीके का कट कर दिया, तो आपको हमेशा ये समझ लेना है कि मान लो कि ये पेपर था, ठीक, और हमने इसको यहां पर क्या कर दिया, इधर फोल्ड कर दिया आधा, तो इतना बचा। अब हमने यहां पर कट कर दिया, जैसे हम खोलेंगे तो ये लाइन के पास कट है तो इस तरफ भी लाइन के पास कट आएगा, तो ये गोला बना लेगा। तो हमेशा पेपर कटिंग का कॉन्सेप्ट यही होता है। तो इसी तरीके से हमने यहां पर भी समझाया आपको। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर आ जाएगा। इतना समझ में आ गया। पेपर कटिंग का क्वेश्चन है, समझ रहे हो रजनीश? हाँ, ऐसा भी क्वेश्चन आता है पेपर कटिंग में, ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, ठीक। चलो, ये दिया गया आपको इनइक्वालिटी का क्वेश्चन। क्या दिया गया? इनइक्वालिटी का क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, बताओ क्या आंसर होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। बेसिक से भी पढ़ा दिया जाएगा, आप लोग यहाँ पर इंटरेस्ट ही नहीं लेते हो पढ़ने के लिए भाई, तो आप लोगों को यहाँ पर पढ़ा दिया जाएगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो दीजिए, सॉल्व तो करिए, आखिर कोशिश तो करो। ऐसे थोड़ी होता है कि भाई समझ में नहीं आएगा। थोड़ा सा क्वेश्चन आप लोग समझो, यहाँ पर दिया गया ये। अब यहाँ पर देखो ये है एक रास्ता, ये समझना आप लोगों को इस तरीके से। देखो मैं थोड़ा सा अलग लैंग्वेज में आपको समझाऊंगा। ये एक रास्ता और ये है दोनों दोस्त, ये है क्या दोनों दोस्त। आप लोगों को देखो बहुत अच्छे से समझ में आएगा।
ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। तो आप लोग यहां पर देखो एस बोल रहा है कि हम ई से मिलने जा रहे हैं, क्योंकि एस के तरफ क्या खुला हुआ है, गेट खुला हुआ है। यहां पर देखो इस तरीके का साइन है तो यहां से एंट्री कर सकते हैं, अगर इस तरीके का साइन है तो यहां से एंट्री कर सकते हैं। तो एस बोला कि हम ई से मिलने जा रहे हैं, तो अब यहां पर रास्ते में देखें कहीं लॉकडाउन तो नहीं लग गया, तो एस जो है वो ए पे पहुंच गया। अब ए से सीधा मतलब यहां पर भी ए है, तो मतलब यहां पर पहुंच गया, ए से फिर एल पे पहुंचा और एल के बाद ई पे पहुंच गया। और ये गेट बोलता है कि मेरे जैसा एक गेट होना चाहिए, ये भी इसी जैसा गेट है, ये भी इसी जैसा गेट है, इधर जैसा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट तो बिल्कुल सही हो गया। अब वो बोल रहा है कि हम ए से मिलने जाएंगे, वो बोल रहा है कि हम ए से मिलने जाएंगे, ठीक है। ओ जैसे ही यहां पर एल पे पहुंचा, एल मतलब यहां पर पहुंच गया, एल से जैसे ही आगे बढ़ रहा था यहां पर बन गया क्लोज गेट, यहां पर लग गया लॉकडाउन, तो ये हो गया गलत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ओनली फर्स्ट, ओनली फर्स्ट, इतना समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन का right answer only first right answer आ जाना चाहिए, इतना समझ में आ गया। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। और देखो आप लोगों को मैं बता दूं, क्लास जो है, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दो, क्या आंसर होगा। इसके बाद मैं थोड़ा सा क्लास के बारे में चर्चा कर दूंगा आप लोगों के साथ, यहाँ पर काफी लोग क्लास के बारे में ज्यादा पूछ रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है, क्या आंसर होगा, सॉल्व करो। मानवेंद्र सिंह बोल रहे हैं लॉकडाउन में मिलना बंद है, फिर भी तो मान नहीं रहे हैं लोग बाग, ठीक है, फिर भी तो लोग बाग मान नहीं रहे हैं कि लॉकडाउन लगा फिर भी मिल रहे हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखो, आपको यहां पर समझना है कि आपको यहां पर यह दिया गया क्वेश्चन, यहां से इतना स्क्वायर, इतना समझ में आ गया, one two three four five six seven eight, इतना समझ में आ गया। तो एट इंटू टू करेंगे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, इतना समझ में आ गया, ठीक है। फोर्टी, मुलाकात अधूरी रह गई है सर, अच्छा मुलाकात अधूरी रह गई, मुलाकात करना है, लॉकडाउन में भी मुलाकात करनी है। तो यहां पर देखो सिक्सटीन, इतना समझ में आ गया। आप यहां पर देखो इस तरीके का जब क्वेश्चन मिलता है तो यहां से कितने मिलते हैं ट्रायंगल, तीन, तो यहां से मिल गए आपको तीन, यहां से भी कितने तीन, इधर से कितने थ्री, यहां से कितने थ्री, तो यहां पर कितना हो जाएगा बारह। तो बारह तो ये काउंट कर लिया तो कितना हो गया छह और दो आठ, और यहां पर कितना हो जाएगा अट्ठाईस, इतना समझ में आ गया। अट्ठाईस तो ये काउंट कर लिए। इसके बाद कहानी अभी खत्म नहीं है, कहानी अभी देखो खत्म नहीं है। एक ट्रायंगल ये, दूसरा ट्रायंगल ये, तो दो ट्रायंगल यहां से, दो ट्रायंगल यहां से, दूसरा ट्रायंगल यहां से भी आप लोगों को मिलेगा और दूसरा ट्रायंगल यहां से भी मिलेगा, मतलब आठ ट्रायंगल और आप लोगों को मिल गए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कितना हो जाएगा, 36, ऑप्शन बी राइट आंसर आ जाना चाहिए, 36 बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। इतना क्लियर हुआ, इतना समझ में आ गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर 36 आएगा। अब भाई साहब ये बताओ 40 वाले कितने लोग थे, ये बताओ। तो भाई आप लोगों से मैं कहना ये चाहूंगा, सभी का राइट आंसर 36 आ गया और मैंने आप लोगों को समझा भी दिया। अब ये देखो मेरी जो क्लास चलती है वो चलती है wifistudy 2.0। आज क्लास नहीं होगी, आज संडे है, आज संडे स्पेशल यहां पर क्लास हुई। मंडे से रेगुलर क्लास चलती है 9 पीएम पर। नोट डाउन कर लेना दोस्त, जित, जिसको भी ज्वाइन करना है, 9 पीएम डेली रेगुलर चलती है। और अनअकैडमी पर चलती है, अनअकैडमी ऐप पर मुझे आप लोग फॉलो कर सकते हैं। मेरा पूरा नाम है अभिषेक राव। अनअकैडमी पर चलती है सुबह 10 बजे, 10 से 11 जो स्पेशल क्लास चलती है फ्री एकदम। और इसके बाद 7 पीएम टू 8 पीएम आपको क्या दिया जाएगा, आपको पीडीएफ भी दी जाएगी, क्विज भी डिस्कस करता हूं, तो आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझ के जरूर ज्वाइन करना है। इतना समझ में आ गया, ठीक है। और यहां पर देखो टेलीग्राम पर आप लोग ऐड हो सकते हैं, reasoning by Abhishek sir, reasoning by Abhishek sir, ठीक है। जिसको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम पर एक्टिव रहिए और डेली क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। ये तो था हमारा लास्ट क्वेश्चन। हमने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे और आप लोग चाहते हैं कि ऐसी ही क्लास रेगुलर अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, तो भाई आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे सभी लोग कमेंट जरूर करेंगे और देखते हैं कौन कितना अच्छा कमेंट करता है, ठीक है। क्योंकि भाई आपके कमेंट से मुझे पता चलता है कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर सेशन को लेना चाहते हैं, किस तरीके से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कंटिन्यू चाहते हैं इस क्लास को तो सभी लोग कमेंट जरूर करें। इतना समझ में आ रहा है? रवि सेन, कविता, और क्यों अगर कंटिन्यू रखना चाहे तो आपको क्या नया मिला आप लोगों को यहाँ पर बताना है, ठीक है। सभी लोग कमेंट जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ सेशन को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये तो था हमारा लास्ट क्वेश्चन, तो यहाँ पर चलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आज तो स्पेशल क्लास थी, और भी बेहतरीन क्वेश्चंस मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा टॉपिक वाइज। तो चलते हैं, अपना ध्यान रखिएगा, अपने फैमिली का भी ध्यान रखिए और देखिए, ठीक है, लॉकडाउन का पालन करें और सभी लोग इसी तरीके से हम आपके साथ कनेक्ट होते रहेंगे, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों, thank you.